नमस्यार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते पेटा तुम्हें जो मांगना है मांग लू क्योंकि पिछले 5-6 या देवता तुम्हें शंकेत दे रहा है और अब वक्त आ गया है जब आप शबी के जुनकाल में कुछ बड़ा होने वाला है जी हां दोस्तों और आपका वह वक्त आ गया है जब आपको शबी करने के लिए गोहार लगानी है यानि कि दोस्तों जो आपके दिल में है वे चीज आपको मांगने है आज शाम के 5 बचकर 10 मिट को प्रांद आप शबी के जुनकाल में बड़ा ही चमतकार होने वाले हैं बहुत ही बड़ी बदल आप शबी का इंतजार कर रहा है जिहां दोस्तों बच हम आप शबी को यह बात पताना चाहेंगे कि चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन आज की इस वीडियो को आप बहूल कर भी नजर अंदाज मत किचेगा कि दोस्तों यह वीडियो नहीं आप शबी की जुनकाल में शबलता क चाह भी है काम्याबी का चाह भी है जिहां दोस्तों अगर आप इन्हें अंते तक ध्यांश देख लेंगे तो दोस्तों आप शबी को तो आपको यह अस्जीश पता चलेगा कि आपका आने वाला शमय कितना महत्पून है जिहां दोस्तों दोस्तों आप शबी को बता दें कि आप पिछले कई शुमेशे आप अपने जुनकाल में प्रिशानियों को देख रहे हैं, प्रिशानिया आपके जुनकाल में आ रहे हैं, अपने जुनकाल में कई तरह की आप अर्चने को देख रहे हैं, मुशिवत आपके शाथ एक नैक नई नई आते ही रहती है, जितना आप आप मेहनत करते हैं दोस्तों उतना आपको फल नहीं मिल पाता है शातिशा दोस्तों हम आप शिभी को पचा दें कि पेशा भी आप शिभी के डियून काल में टिकता नहीं है जिए दोस्तों जितना आप पेशा कमाते हैं उतना पेशा आपके पास रह नहीं पाता है आते हैं त तो दोस्वों वापेशा किशी ने किशी बिगन बदाय में खत्म हो जाते हैं। जिये दोस्वों हम जातने कि आपके जूनकाल में बहुत शारी शिजातक हैं। जिनको रोजगार कारवार में बहुत शारी अर्चने, मुशिपिते और शमश्याई देखने को मिल रही है। जिये दोस्वों लेकिन दोस्वों हम आप शिजातक हैं। कि अब आपको दोबारा वक्त मिलने वाला है। जिये दोस्वों और अब शिजातक हैं। जिये दोस्वों अब शिजातक हैं। जिये दोस्वों आपको अपको अपने जुनकार में बिलकुल ही धालने नहीं है। ताकि दोस्वों आपकी जुनकाल में दोबारा कोई भी इशिमुशिबत ना आए, कोई भी इशिश मश्याय ना आए, जिन से आप अपने जुनकाल में तंग हो जाएं। जिये दोस्वों बहुती शरल और बहुती खाश उपाई बताएंगे। जोके दोस्वों आपकी जुनकाल के लिए महत्पुन है, जो यहाँ देवी दिवताओं को परिशन करेगा, और आपको हमेशा शहिकारी करने की ओर लेकर जाएगा। जिये दोस्वों आपकी जुनकाल में एशे कारे नहीं करेंगे ताकि यह देवी दिवता रूष्ट हो जाए। जिये दोस्वों शारे बात विशेच है, इन बातों को ध्याँश देखिएगा। इनसे आप अपने घर, अपने परिवार को और अपने जिवनकाल को बहुती बहतर दिशा में लिकर जा पाएंगे। तो दोस्वों विडियो को आगे बिलकुली ध्याँश दिखिएगा। जी हैं दोस्वों आप शिवी को बिता दें कि अब शे आप शिवी की जुनकाल में राजजियों का निर्वान होने वाले हैं। दोस्वों चैनल को शर परतम सब्सक्राइब कर लें। शाजित साथ दोस्वों बेल आइकन को प्रेश करके औल पर श्लेट कर दें। दोस्वों सच्चे मन से वीडियो को एक प्रेश लाइक करके कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन से जय मलक्ष्मी जय भुहलिनात जरूर लिखेगा। दोस्वों माता लक्ष्मी और घग्वान भुहलिनात का श्लेट मस्तिवाद आपशिवी को प्राप्ट होगा। तो ऐंडोस्वों बात करते हैं। दोस्वों आपशिवी को बता दे कि आपके जुंकाल में कई शारेश कारण हैं जो कि अंजाने में आप गलती कर देते हैं और आपको नुक्षान उठाना पड़ता है दोस्तों हम जानते हैं कि आपके अपने ही लोग शत्रू बन जाते हैं जिया दोस्तों कई बार आप अपने ही लोगों शी परिशान हो जाते हैं आपके बहुत शारी कारोबार में अर्चने आ जाते ही और उन शारी अर्चनों में आपके अपने ही लोगों का हाथ होता है और दोस्तों हम आप शिबी को विदा दें कि या शुमे आप अपने जुनकाल में इन्ही बातों का ध्यान रखना है कि कौन से अपने बनकर जो आपके जुनकाल में शत्रु घुन रहे हैं उन से बस आपको शमलना है जिए दोसों आप शबी को बदा दे कि आपने पिछले जिवनकाल में पिछले श्यमेंतराल में जिसका भी आप भला किये हैं वही लोग आपके लिए बुरे शाबित हुए हैं लेकिन दोस्तों हम जानते हैं कि आपका दिल और आपका भाव बिल्कुरी निस्सल है आपके मने में कोई छलकफट नहीं है आप साफ दिल की इंसान है और हमेशा आप लोग की भलाई की ही बारे में शोजते हैं अगर कोई इंचान आप शी मदद मांगे तो दोस्तों आप उन्हें ना कारते नहीं हैं आपके दिल में आपकी दिमाग में बश्य ही रहता है कि हमसे जो हो शकता है हम इनके लिए जरूर करेंगे और दोस्तों आप कई बार करते भी हैं जिहां दोस्तों शादिशा दोस्तों आपको बता दे कि कई बार आपने दोसरों को खुशी देने के लिए खुद को भी गड़े में भर ले हैं और दोस्तों आगे चल कर वो इंशान आपके शात नहीं होते ही वो इंशान आपको भूल जाते हैं जिहां दोसों और आपको तब जाकर बुरा लगता है कि हमने अपने जुनकाल में जिसके लिए इतना कुछ किया इतना उनके इशाहता की उनके लिए दिन और रात तक नहीं देखी जब उन्होंने जो बोला हम उनके लिए तैयार उनके लि पुरा लगता है जी है दोसों और आप इन्हीं सब चीजों को देकर कभी कबार खुद ही खुद रोते हैं लेकिन दोसों हम आप शुब को बता दें कि आप बिल्कुल भी निराश और बिल्कुल भी मायूश मत होईएगा कि दोसों किश्मत आपके शाहत है भगवान की शक् जुनकाल में जो बड़ी घटना होने वाली है दोसों आपके शुनकाल में बिल्कुल ही खुशिया होंगी बस आपको अब इन लोगों से शावदन होना होगा कौशी कारियों को करने होंगी कौशी बातों को ध्यान रखना होगा हलांकि दोसों आप किशी से कोई इनिश भी अच्छे भाव की गारण यह दो दियुदियुताओं के उपर बहुत ज़्यादा परशन रहते हैं आप गलत भी करते हैं फिर भी यह दो दियुदियुताओं का शिरवाद आपके शात रहता है इनका नजर आपके शात हमेशा रहता है अगर आप कभी कबार गलत पड़ते शे कोई कारी कर देते हैं तो न में आपको हरजाना भी बढ़ना पड़ता है केंको दुसरों होदो देटा हमेशा आपको अच्छे कारियों को ही करवना शाहता है। अगर आप जाने अन जाने में कि-षी के बातों में आकर कोई गलतकारी कर देते हैं तो दोसों उन्में आपको यहाशंकेद भी देते हैं। जिन बातों को आप कभी कभार नजर अंदाज भी किये हैं जिनके कारण आपको मुशिवतों का शामना करना पड़ा है। इसलिए दोस्तों आपको अबशे वह गलती नहीं करनी है जो आपने अंजाने में की है जी दोस्तों इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके जुनकाल में जो भी आने वाले शुमे की क्रियाएं होंगी जो भी आने वाले बात होंगे जिनको आपको ध्यान में तो आपको क्यों से शावधानी रखनी है। तो दोस्तों आपको बढ़ने के शर्व पर्तम अख मुंदकर आप जिन पर भरुशा करते हैं वो धोका देते हैं। तो दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में बश्र इन बातों का ध्यान रखना हैं। कि जिन्द लोगों पर आपने बहुत ज़्यदा भरुशा किये हैं, उन्हों पर अब आपको बिल्कुल भी भरुशा नहीं करना है, आपको अब पहचानना है कि कौन लोग आपके अपने हैं और कौन लोग आपके पराय हैं, कौन लोग आपके मुह पर अच्छे बोलती हैं औ आपके जुनकाल में कोई भी गलती नहीं होगी। किशमत में था लेकिन दोस्वों हम आपको बिदा दें कि गरहों की जो इस्तिती है वो हमारे ही कर्मों के नुशा चलता है जे दोस्वों गरहों की सिती तो है ही हम जिसा कर्म करते हैं वे इसी गरहों के भी इस्तिती बनती है इसलिए दोस्वों इन बातों का ध्यान रखें कि हमेशा आप अपने ही इसे लोगों के शाद गुमें जो की आपके लिए शगे अपने हैं भ squishy आपको क्या करना है की पहचां करना है की कौन से आपके अपने हैं, कौन से पराये दोसरोग यह हो गया, आगहम आपको बदा दे कि ये दो दियुदाओं का अशी मशिरबाद आप शिबी के जुनकाल में प्राप्त होने वाले हैं। जिन के कारण दोस्वों आपको हर छेत्रों शे शफलता की प्राप्त होगी। शबशे पहले दोस्वों आप शिबी को बताया दें कि यश में आपको रुजगार में जो लंबे शमीर से अर्चने देखने को मिल रही थी। दोस्वों वे अर्चने शमाप्त होने वाली है। और आपकी रुजगार फिर शे चलने वाले हैं बहुत ही तेजी शे। जिन लोग के पास रुजगार नहीं थी। दोस्वों उन शबी को यश में मन चाहे रुजगार की प्राप्ती होने वाली है। जे दोस्तों और जो लोग पहले शेही रोजगार में कारिकरत हैं आफिस में आफिस में आफिर कोई इसाद जॉब करते हैं तो दोस्तों आपको बता दें कि आपकी जो भी शेलरी है उनमें बड़ोतरी हो शकती है आपके पज़नती हो शकती है और आपको जो शम्मान है आपक जो भी आपके कार्यों में आपके इसे जो कार्यों बारे हैं नुक्षान मुश्वते उठाने पड़ रहे थे दोसों उसे इसमें छुटकारा मिल जाएगा और जो भी आपके वैपार के चत्र हैं वो दुगनी तेजी से तरकी के और बढ़ते जाएगा यह दो दिवताओं का बाद है इनके कारण आपके जुनकाल में जो शत्रू आपको परिशान कर रहा था जो आपको बदनाम करने की साजिशें रच रहा था दोसों वहाँ अब आपको परिशान नहीं कर पाएगा और जो आपको शाजिशें रच रहे थे उनमें वो खुद ही भशने वाले हैं जि तो दोसों हमने आपको तो बता ही दिया कि इन लोगों से अब आपको शावदन रहना है बस दोसों आपको क्या करना है कि जो भी आप कारी कर रहे हैं उन पर यकीन करके कि ये कारी हमारी सच्ची हैं दोस्तों एक बात बता दें कि कभी भी आप कोई दो नमर के काम को मत किजीगा, दोस्तों ध्यान रखिएगा कि ये कारे आपके जुनकाल के लिए बहुत नुक्षान दायक है और ये दो दिवता हमेशा आपके जुनकाल से इने शब कारणों से रूश्ट हो जाते हैं, किसी आ दो देवताओं का शिरबात आपके प्रवना रहेगा, ये देवता इन शब बहुत ही प्रशन रहते हैं, तो दोस्तों इन बातों को आप ध्यान रखिएगा, और दोस्तों इस बात का आप चिंताव मत किजीगा, कि लोग आपको परिशान गर देंगे, दोस्तों जो लोग आपको बदनाम करने की साजिसें कर रहे हैं, वो लोग अब खुद ही बदनाम होंगे, जी अदोस्तों जो लोग शेणितर रच रहे हैं, वो खुद ही उस शेणितर में फशने वाले हैं, जी अदोस्तों आपको कौन शी बातों का ध्यान रखना है, दोस्तों आपको अपने जुनकाल में एशे शंभावनाई बन रही है जिन से आपके कई चित्रों में धन की प्राप्ति होने वाली है धन की शंभावनाई आपके जुनकाल में आपके गरहों में यश्मे बढ़ने वाली है जी यह दोस्तों जो भी लोग शरकारी पक्च में कारीरत हैं उनको शरकार द आपको पेशा कहीं अगर निवेश कर रहे हैं तो दोस्वों अगर आप पेशा किशी को दे रहे तो दोस्वों वहाँ पेशा आप बिल्कुल ही मत देजीगा क्योंकि दोस्वों अगर आप यश में पेशा देंगे तो दोस्वों वहाँ पर आपको रुकाउटें आशकती है ये आपके लिए शावधानी है दोस्व आप होते हैं कि आप सबके लिए अच्छे वैवार रखते हैं लेकिन दोस्व कुछ लोग की पहचान करना भी आपको ज़्यादा वच्शक है कि कि दोस्व ये श्य में कुछ लोग रोते हैं और आपके शाथ ना टक करके आपशी पेशी लेते हैं लेकिन दोस्वों उसके मन में छल की भावना होती है और दोस्वों वो पेशी आपको देना नहीं चाहते हैं इसलिए दोस्वों जो विक्ति को आप देख रहे हैं कि ये शाहता की लायक है ये शर्च बोल रहा है तो दोस्वों उन ही को देजीएगा हलांके य श्रमेगरं के जो इस्तती है आपके शामने बिलकुल ये छली वक्ति आने वाली ही जो कि आपसे स्यूग मांगेंगे और य श्रमेच आपको शाओदां रहना होगा कि दोस्तों आपका जो पेशा है वो फंशकता है बस दोस्तों इस बात का देन रखें तो आई दोस्तों आपको सबसे पहले बता दें कि जो दो देज़ताओं का शिरबाद है वो दोस्तों पहला देवी है धनकी देवी मातालक्षमी जिये दोस्तों धनकी देवी मातालक्षमी आपके जुनकाल में पेशों की बारिश करती है वह पेशा आपको दुगनी-چोगनी तरफाश यापको लाप दिराती है जिह दोसूं आपके अच्छे कर्म और अच्छे श्भाव के वेश ये आपके पास पेशा बहुत ही आता है लेकिं दोस्तों आपके ही गलती की कारण कई बार पेशा आपके हाथों से भी चला जाता है तो दोस्तों आपको अब कौन शी गलती नहीं करनी है दोस्तों पहला तो हमने आपको बता ही दिया कि उनों लोगों अशात नहीं रहना है शारी शार दोस्तों आपको बिता दें कि अब आपको अपनी जुनकाल में पेशों का विस्य ध्यान रखना है पेशे को दोस्तों कई ऐसे अस्तान पर खर्च मत केज़ेगा जो की आपके लिए उतना कारगर नहीं है जितना आप शूच रहे हैं दोस्तों हमेशा पेश्य का जो खर्चा है वो दोस्तों सही श्यमी पर ही कीज़ेगा वेर्थ के खर्चों में जो इंसान पर जाता है दोस्तों उनके जिवनकाल से धनकी देवी माता लक्षमी डुष्ट हो जाती है तो दोस्तों आपको बश इस बात के आदर रखना है और धनकी देवी माता लक्षमी के शिरबाश्य अब आने वाले शिव में खुशियां मिलने वाली है दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में जो भी मुशुवत है पेशों को लेकर जो भी शिरबाश्य है जो भी घर में बधाएं उत्पन होती है पीशों को लिखर दोस्वों वो शारे बधाएं अब धिरे धिरे कत्म होने वाले हैं और घर परिवार का महौल अब बहुत ही शिकारत्म होने वाले हैं गर परिवार की लोग आपसी सायोग में रहने वाले हैं और दोस्वों शाथ शाथ ध्यान दो किएगा कि घर परिवार की शाथ रह करी आप कारियों के किजिएगा कि दोस्वों यश्मी आपके शाथ माता लक्षमी के अश्रबाद है उनका नजर आपके परिवार पर हमेशा रहता है, तो दोस्वों हमेशा आप अपने परिवार के शाथ मिल जूल कर चलिएगा, बस आप इश बात का दन किएगा, किशी के बातों में आकर आप अपने परिवार के khilaफ बिल्कुल भी मत जाएगा, कि दोस्वों लोग भले ही आपको कुस गह दे, लेगे दोस्वों घर तब उसे ही आपको याद करते हैं बस इस बात के आप ध्यान रखिएगा और परिवार का शाथ आप पिल्कुल ही मत चुड़ीगा दोस्वों हमारा कहने का अर्थबश यही था शाथे साथ दोस्वों आप शिवी को बता दें कि दूसरा जो देवता है वह है दोस्वों देवों के देव महादेव का शिरवात पिछले पांच शालों से आप शिवी की जुनकाल में है पिछले पांच शालों से आपके घर परिवार पर इनका नजर है जिन के कारण दोस्व आपको कईशारी संक्रणों से भी भगवान भूले नात ने बचाए है बहुत शारेशे बधाएं आपकी जुनकाल में आई थी बहुत शारेशे दुरगटनाएं आपकी जुनकाल में आई थी जिनसे श्वेंग देवों की देव महादेव ने आपकी रक्षा किया है और दोस् दोस्तों अब आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है दोस्तों बश आपको अपने जुनकाल में अभी ही करना है कि श्रमई निकाल कर आपके जुनकाल में जितना भी श्रमई हो जितना भी कारी हो दोस्तों उन श्रमई को करने के बाद थोड़ा श्रमई आप अपने यह आपके धन के मालिक है यह आपके वैपार के मालिक है तो दोसों इन उपर आप बिलुकुल ही ध्यान दीजेगा जिया दोसों और शमी निकाल कर आप भगवान भुरेनात की पूजा रचना कीजेगा शिव वंदर में जाकर इनके लिए आप जल जरूर अरपित केजेगा ब और आपके जुनकाल में जो भी बदाएं आएंगे दोसों उन्हें यह हर लेंगे और दोसों आने वाले शमी भगवान भुरेनात के शिर्बाद से और जो आपके घरहों में इस्तिती मर रही है इनके नुश्वार कौन से बदलाओ देखने को मिलेंगे दोसों हम आप शिव शमीश से आपको बार-बार वहां पर शबलता में रही थी आपका जो बीजा था आपका जो कारे था वो दोस्तों हमेशा सफल चर रहा था लेकिन दोसों अब आपको शबलता आवशी मिलेगी यहाद दो देविदिवताओं का शिरबाद आपके शाहत है और गर्णों का यह शंकेत है कि जो भी परिशानी आपको जिस शेतर में मिल रहा थी वो आपको खत्म होने वाली है और दोस्तों आप शिरबी की जुनकाल में यह जो देविदिवता है इनका विशेश किरपा बना रहेगा इनका विशेश नजर बना रहेगा दोस्तों आप शिरबी को बता दे है जी हां दोस्तों आप शिवी को बता दे कि आपके अच्छे कर्मों के कारण आपके अच्छे शुभाव और आपके अच्छे श्रद्धा के कारण या दो देवी देवता आपके जुनकाल में हमेशा प्रेशन रहते हैं जी हां दोस्तों शाथ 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 दोस्तों आपको जोनकाल से रुष्ट हो जाती है तो दोसों आपको इस बात का ध्यान रखना है हमने आपको पहले ही बदाए है कि किशी भी नारी का आपको पनना नहीं करना है इनसे दोसों धनकी देवी मातालक्षी में हमेशा रुष्ट हो जाती है तो दोसों इस बात का आपको ध्यान रख जै दोसों और आपको हमेशा औरतों का शमान करना है। चाहे दोसों आप कहीं पर हो घर में हो कारेस्टल पर हो कहीं पर जा रहे हो बश आपको औरत का शमान करना है। दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखिएगा हमेशा कि मातालक्ष्मी का नजर आपके शाथ है आप जहां भी जा रहे हैं जो भी कारी कर रहे हैं मातालक्ष्मी का नजर आपके शाथ है तो दोस्तों कभी भी भूल कर भी आप औरत का अपमान मत कीजेगा इनसे मातालक्ष्मी रोश हो जाएंगी और दोस्तों कई बार माताल लक्षमी भी आपकी जुनकाल में और अरत की रूप में आशकती है तो दोस्तों इस बात कर देहन रखिएगा अगर आप ये गलती आगे शे जाने जाने में करेंगे तो दोस्तों आपकी जुनकाल के लिए बहुत बड़ा लगने की आप कोशिश भी भूल कर भी मत कीजिएगा दोस्तों ये आपके जुनकाल में मातालक्षमी की परिक्षा हो शुकती है दोस्तों आपको अपने जुनकाल में एशी बातों का देनकना है इसे दोस्तों धन की दिवी मातालक्षमी बहुत ज़्यदा प्रशन होती है और धन में जो दिक्कत आती है, धनाने में जो दिक्कत आती है, जो पेशे की समयशाय बढ़ने लगती है, रोजगार की जो शमयशाय बढ़ने लगती है, दोसों इन्हें शभी के कारण होती है, तो दोसों गर आप इन बातों को ध्यान रखेंगे, तो शारी ये बधाये खत् प्राप्ति होगी और पेशों की दिकत जो आपकी जुनकाल में सलती है वो जडशे ही शमाब्त हो जाएंगी, तो दोसों, आपको क्या करना है कि ओरत का शमान करना है, जिहां। दोसुम तो दोसों इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है शाथिशा दोसों हम आपको बता दें कि महादेव आपशी कभी कभी रुष हो जाते हैं दियो दोसुम आप लोग शौमवार के दिन अगर नौनवेच खाते हैं मांश मंदरा का शेवन करते हैं तो दोसुम पर कोई भी खाली बेठा दिख जाए तो दोसों उन्हें आप परशाद को अवश्य खिलाईएगा दोस्तों इंशी आपके मन ही नहीं आपके हिर्देव शंतु चोते हैं इस ये महादेव आप शी जादा आपके हिर्देश प्रशन होते हैं आपके इन्याद देकर वो बश आप इस बात क्या धिन रखें दोस्तों बात बहुत ज़्यादा मैटपून और बहुत ज़्यादा खाश है दोस्तों अगर आप इन्हें ध्यान में रखेंगे तो दोस्तों इन्से आपको बहुत ज़्यादा लाब होगा दोस्तों अगला हम आप शी भी को विदा पिशिक माता है और अपना जिवने यापन करता है उनको जो इंशान परिशान करता है उनके उपर महादेव का किरपाद्रिष्टी कभी भी नहीं होता है यह दोसे इस बात का द्यन रखिएगा उन्हें जो परिशान करता है उनके जुनकाल में महादेव की कुद्रिष्टी उ लेकिन दोसों उनको अपने जुनकाल में बड़े ही शुपलदाओं की प्राप्ति होती है जिया दोसों और वो जीवन भर अपने इस कारियों को लेकर बहुत इज़ादत प्रिशना रहते हैं और कारी को करते करते अपने जुनकाल में बड़े-बड़े मुकाम को हसल करते हैं तो दोस्वों उन्हें देखकर आप भागेगा मत जी है दोस्वों इनसे भी महादेव बहुत ज़्यादा प्रिशान हो जाते हैं कि दोस्वों आज के जिवनकाल में आप देख रहे होंगे कि अगर कोई दूसरा व्यक्ति किसी तिसरे व्यक्ति को मार रहे हैं तो दोस्वों क के आप खास द्यान रखें महादेव चाहते हैं कि आप उन लोगों की मदद करें जो आपके शामने अत्याचार कर रहे हैं तभी तो आपके शामने वो किशी और के अत्याचार कर रहे हैं तो दोस्तों आपको बश भागना नहीं है बश आपको भगवान भुलनात आपके शाह दिखाना है कि ये बिल्कुल ही गलत बात है या फिर जो आप से होश कि आप हेशी बातों का परयोग कर सकते हैं जो कि उनके शपोर्ट में हो उनके शाहता के लिए हो और वो लोग उनकी जुह मजाक न उड़ाए तो दोसों गर आप एशा करेंगे तो दोसों आप महादेब की नजरों में हमेशा ही उच्च अस्थान की प्राप्ति करेंगे और महादेब हमेशा आपको शारी कारियों में शुफलता दिलाएंगे जी हैं दोसों शादिसा दोसों हम आक्षिवी को बता दे कि जो लोग छोटे बच्चों पर बेवजा हाथ उटाते हैं बेवजा ही छोटे बच्चों को प्रिशान करते रहते हैं तो दोसों इश्य जिवनकाल में महादेब कभी वे प्रशन नहीं रहते हैं जो लोग एशा कारि करते हैं उ आग्या का पाला नहीं करते हैं उन्हें तकलीब देना चाहते हैं जो लोग अपने जुनकाल में इशा कारी करते हैं दोस्तों जो लोग माता पिता को तकलीब देती हैं उन्हें प्रिचान करना चाहते हैं उनकी बातों को नहीं मानते हैं उनसे हमेशा भगवान नाराज रहता दूसों बश यही शब गलतियां है जो आपको भूल कर भी नहीं करना है अपने जुनकाल में जे दूसों अब आपको कौन्ची बातों का और ध्यान रखना है दूसों कभी का बार कई लोग किन्रों का अपमान भी कर देते हैं जे दूसों किन्रों को अपने कलत सब्दों का प पहुजते ही और भगवान की बनाई हुई चीजों को आप मजग ओड़ाएंगे तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि बहुंद भगवान भी आपको इसे कार्जिं को देंगे जिन से आपको नुफषान हो जाएगा तो दोस्तों आप इस बात के द्यान रखें जी दोस्तों बहुत चारशी लोग हैं कि बेजुआ जान पर परिशान करते हैं जे दोस्तों इसे शनीदेव का परकोप लगता है। जिहां दोसुं, आप शिवी को बता दें, कि इन शे शनिदेव की जो बादाए हैं, वो वैक्ति की जुनकाल में आती है, और बहुत शारे मुशिवत उनकी जुनकाल में चारों तरफशे घिर लगते हैं, जिह दोसुं, काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, जो लोग इन शुनकाल में अगर आप इशा कर रहे हैं, तो दोसुं, इन शवी को आपको भूल कर भी छोड़ देना है, दोसुं, अगला जो बात है, वो बहुत ही शरल है, दोसुं, ध्यान से सुनिएगा, दोसुं, इन शे आपको काफी धनलाब होगा, हर छेतर में काफी तरक्य आपको देखने को मिलेंगे, दोसुं, आपको शुमवार के दिन दूद, शुमवार के दिन कच्चे दूद में जल मिलाकर शुवलिंग के उपर अर्पित करना है, जे दोसुं, इस ये महादी बहुत ज़्यादा प्रशन होते हैं, और ये बात हमने आपको पहले भी बताए हैं, ज दोस्तों, खास इस बात के दिन रखें, जो भी मंदिर के शामने गरीब लोग बेठे होते हैं, उनकी शाहत अगर आप करते हैं, तो दोस्तों, भोले नात और शनिदेब दोनों ही इनसे प्रशन होते हैं, इनसे जो व्यक्तिर जो चाह मंदिर में लेकर जाते हैं, उनकी एक पूरी हो जाती है जिया दोस्तों तो अगर आप कभी मंदिर जाएं तो दोस्तों इस बात कित्या रखें कि वहां पर बेठें जो भी विखारी हैं जो भी लोग हैं उनको आप दान पुन जरूर कीजेगा शाथे साथ दोस्तों आपको बता दें कि घर में माता लक्ष्मी का वाश करने के लिए धन की वर्षा करते नेने के लिए धर हमेशा आपके घर में आते रहें दोस्वों इनके लिए आपको कौनशे बातों का ध्यान रखना है कौनशे कारें को करना है दोस्वों आक्षिव को बता दे कि आपको प्रति दिन शुभ जल्दी जगना है और जगते हुए ही शुरुदेव को जल अरपित करना है इसी दोस्वों जल्दी ही जो लोग नोकरी क चाहर रखें दोस्तों उनको नोक्री मिलेगी और शंभावनाएं आपकी जुनकाल में बढ़ने वाली है नोक्री को लेकर और शार शाद दोस्तों शुकरवार के दिन आपको माता लक्ष्मी के भी पूजा राचना करने हैं और माता लक्ष्मी का आपको मंत्र ओम भूर दाइश चुनाने हैं दोस्तों आपके इशारे कष्ट आपके इशारे अर्चने श्रमापत हो जाएंगी तो दोस्तों इन बातों का आप ध्यान रखेगा शादिशा दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शुबी का धन्यवाद आप शुबी का दिन शुबहों मंगल मैहूं धन्यवाद